इशिया कप के फाइनल में इंडिया की जबर्दस बॉलिंग से लंका के फैन्स जो है वो मैच के एक घंटे के बाद ही जाना शुरू हो गए हैं वन डे मैच था एक्सपेक किया जा रहा था बहुत जबर्दस फाइनल होगा बाट जो है मैच जो है वो अब इशिया कप के आज हाउस फुल है और इस हाउस फुल को देखते हुए हम समझ रहे थे कि एक जबर्दस किसम का मैच होगा बाट देखने में यहा रहा है कि मैच वन साइडिड हो गया इंडिया की जबर्दस बॉलिंग ने स्री लंका की जो स्री लंका शुरू हो रहा है यहां पर मौजूद थे मैच वन साइडिड हो गया है तकरीबन तमाम विकेड जो है वो चली गई है मैं यहां पर कुछ और स्री लंकान फैन्स जो वापेश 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 जा रहे हैं उनसे बात करूंगा कोशिश करूंगा कि उनको जो है वो शामिल करूं बीच में यू गाइसार लिविंग तो बात नहीं कर रहे हैं स्री लंका के फैन्स जब इनका जाने का सिलसला स्टेडियम से शुरू हो गया है आप देख सकते हैं बड़ी दूर दूर से ल पर शुरू कर दिया गया है क्योंकि इंडियन बॉलिंग लाइन के सामने जो बैट्समैन है स्री लंका के वो बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा ओर्डिनरी दिखाई दिये और सब जो है वो आउट होते चले गए और बहुत ही लो टोटल जो है वो पास है आर यू लीविंग यह फैंस स्री लंका के जा रहे हैं लेकिन अब बात भी नहीं करना चाहते तो यह स्टेडियम से अपडेट है जो हमने आपको बताई कि स्री लंका की पूर परफॉरमेस पूर बैटिंग परफॉरमेस के बाद जो है अब वो फैंस जो है वो यहां से निकलना शुरू हो लेकिए है और इंडियन फैंस यहां पर मौजुद है वाटर स्री लंका के हम फैंस देख रहे हैं कि यह जो है बहुत ही कम टोटिल टागेट दिया तो उसके पेशे नजर हार तो देखते हुए हार नजर आ रही है और इंडिया के फैंस कुछ यहां पर ज़रूर मौजूद हैं लेकिन जो अब स्री लंका के फैंस हैं आज बहुत ज्यादा ग्राउंड फुल था और लोग बहुत ज्यादा यहां पर एक्साइटेड थे और हमने देखा कि बहुत बड़ा नंबर में क्राउड यहां पहुंचा लेकर उनकी जो जितकी भी एक्साइटमेंट थी वो सारी खतम होगी चुके एडिया ने से लंका को सिर्फ पचास रंस पर पूरी टीम आउट कर दिया है तो आपको कॉलंबो से इक्स्क्लूजिव बना से दिखा रहा हूं के यहां पर क्या सूप्याल है मैच मुकंबल नहीं हुआ लेके ना से लंकान फैंस की जो थी वो सारी खतम है अविया जाओना से हवार पी आपको सिर्फ उमी ओर आफिया है तो आपको बच्चास एज कर दोक्तर रहा हुआ है हाँ है। झाल झाल